अगर हम सरल भाषा में डिफाइन करें, तो it is involuntary passage of urine. आपकी इच्छा के विपरीत आपका urine लीक कर जाना. ये आपकी urine की करने की शमता आपके मांसिक control के अंडर रहती. जब आपको urine ठीक से लगता है तब आप bathroom जाते हैं, लेकिन कुछ patients में, कुछ मरीजों में ये शमता कम हो जाती है, उसके कारण कैसा रहे हैं, उस शमता के कम होने के कारण उनको bathroom जाने से पहले urine लीक कर जाता है. या कभी-कभी उनको पता भी नहीं चलता है और urine लीक कर जाता है. तो ये एक basic definition है, urinary incontinence की. ये किस age में पाए जाता है, तो ये सभी age में पाए जाता है, but it is more common in elderly people. लेकिन ये भरती उमर का पार्ट नहीं है, जरूरी नहीं है कि आप बुजर्ग हैं, आप की उमर जादा है, तो ये एक normal aging process है, नहीं ये normal aging process नहीं है, इसके पीछे कोई ना कोई कारण है. तीन टाइप के urinary incontinence होते हैं. यूजली एक, पस्ट, जो most common is, that is urge incontinence. आपको पिशाब इत्ती तेज लगता है, कि आप उसको control नहीं कर पाते हैं, पिशाब छूट जाती है. दूसरा कारण है, stress incontinence, जो की महिलों में ज़्यादा पाय जाता है. Repeated child birth के वैसे, या surgeries, pelvic surgeries के वैसे, या किसी और कारण भरती उमर कारण भी, pelvic flow and muscles weak हो जाती हैं. उसमें क्या होता है, कि जब आप महिलाएं खास्ती, छीक्ती, या उठके एकदम से बैठेंगी, तो थोड़ा बहुत urine leak कर जाता है. तीसरा टाइप है functional incontinence. Functional incontinence भी इसको कहते हैं, जब आपको urine लगा हो, लेकिन आपके पास bathroom की सुवधा ना अपलब दो. या आपको चोट लगी हो, आपको कोई दर्द हो रहा हो, जिसके कारण आपके पास कोई helper ना हो, आप उठके bathroom नहीं जा पा रहे हैं, और तब आपको ज़्यादा urine इखटा होने विए से urine control नहीं कर पा रहे हैं, छूट जा रहे हैं. सबसे common इन तीनों में से urge incontinence रहता है, urge incontinence में आप थोड़ा थोड़ा amount of urine जल्दी यल्ली पास करेंगे, and that is the most common type of incontinence, कुछ incontinence ऐसे होते हैं, जिसमें दोनों तरीके समस्या होती है, urge incontinence भी होता है, plus stress incontinence भी होगा, जब आप उठेंगे बैठेंगे, तो भी urine leak करेगा या और आपको जल्ली यली थोड़े थोड़े amount में urine pass होगा, तो इन सब चीजों को हमको सबसे पहले assess करना है कि आपका main कारण क्या है incontinence का, क्या आपके पास ऐसी कोई दिक्कत तो नहीं, जिसके वेसे आप bathroom की तरफ जान नहीं पा रहे हो, या जैसे आपके जोड़ों में दर्द हो रहा हो, arthritis हो, या और कोई कारण हो, तो उस condition में हम लोग patient को ये advice करते हैं कि pod pass में रखा रहे हैं, या कोई सुधा ऐसी हो कि बात्सूम ले जाने मदद करें, तो ये तो एक easy method है जिसको हम लोग treat कर सकते हैं, दूसरा है urge incontinence और stress incontinence, इसमें हमको patient की history से उसकी तक हम लोग मरीज को बलाते हैं, उसको लिटा के, उसके pelvic area का direction करते हैं, उसको बठा के, उसको खास के छिकवा के, उसका urine leakage का test करते हैं, urge incontinence में usually patient खुदी history देता है कि उसको पिशाप थोड़ी थोड़ी देर में भागना पड़ता है, युनिवे, तो basically it is ruled out by the history of the patient, इसको बा bladder में पिशाप करने के बावजूर भी bladder में पिशाप रुकना रहा हो, या kidney में ऐसा कोई infection ना हो, infection के कोई करना हो, urine का हम test कराते हैं, urine infection उल आउट करते हैं, हम patient को एक avoiding diary बनाने के लिए बोलते हैं, कि वो कितना amount दिन भर में पी रहा है, और कितनी दफा किस time पे उसको कितना पिशाप जाना पड़ा है, तो वो हम उसको बोलते हैं, दो से तीन दिन की diary मना के, हमारे पास आएगा, तो वो हमको एक basic idea देता है, उसकी disease के बारे में, तीस्ता हम पिशाप का flow भी चेक करते हैं, कि पिशाप का flow कैसा है, especially in male patients, जो 40 and 45 above हैं, कि उन में अगर ये दिक्त पा का टेस्ट कैसा है, ऐसे sugar का टेस्ट कराते हैं, हम लोग कई सारे टेस्ट हैं, जो कि हमको मदद करते हैं, इसका कारण रूल आउट करने के लिए हम इसको divide करेंगे, males में, females में, बच्चों में, तो क्या-क्या कारण हो सकते हैं, ये unary incontinence की problem, normal community में काफी common है, करीब 15-20% मह उमर दराज हैं, उनमें थोड़ी बहुत ये problem पाई जाती है, उस problem की severity कम जादा हो सकती है, इसी तरह, उमर दराज, males में, ये करीब 7-8% का percentage पाया गया, normal जनता में, बच्चों में इसके कई कारण होते हैं, कम होते हैं, लेकिन बच्चों में, जब एक बार वो अपनी हैं, सबसे आदा common ये है, growing females में, जो बड़ी उमर की females होती है, उनमें ये problem जदा अधिकतर पाई गई है, इसके कारण क्या है, कि जो normal pregnancy होती है females में, और especially वो जो इनकी normal delivery होती है, delivery के कारण, कई बच्चों होने के बाद, आपकी जो pelvic floor muscles हैं, जो की urine को control करने में, आपकी करते हैं, वो weak हो जाती है, due to repeated child birth, दूसरा है कि उमर के साथ estrogen, progesterone की कमी होती है, जो की pelvic floor और उसकी mucosa को strong रखने में मदद करते हैं, धीरे-धीरे उमर के साथ वो hormones कम हो जाते हैं, तो वो भी एक कारण है pelvic floor weakness का, या atrophic vaginitis का, तीसरा ये है कि females में अक्सर देखा गया है क की बढ़ती उमर के साथ उनका bladder थोड़ा सा over active हो जाता है, जादा सक्रिय हो जाता है, normal से जादा, तो ये तीन main कारण हैं, जिनके कारण females में ये दिक्कत जादा पाई गई है, मेल्स में भी ये दिक्कत पाई जाती है, especially older age groups में, जैसे जैसे कि आपकी उमर बढ़ती है, और अगर मरीजों ने इस चीज को टाला है, अपनी परिशानी को टाला है, तो आगे चलके ये दिक्कत कर सकता है, एक तो पिशाब में अवरोध होने कारण ठीक से खुल के पिशाब नहीं होता है, वो धिरे-दिरे करके खटा होता है, और एकदम से वो लीक करने की tendency करता है या prostate के कारण ही उनका bladder जो है वो overactive हो जाता है, ज्यादा सक्रिय हो जाता है, नॉर्मल age-related changes bladder की muscles में आते हैं, जिसके कारण males को भी इस problem का शिकार होना पड़ सकता है बहुत लोग को urine तेज लगता है, कभी-कभी उनको भागना भी पड़ता है, बाथरूम की तरफ, लेकिन वो control कर लेते हैं, बाथरूम जाके ही अपना urine करते हैं, कुछ समस्यां ऐसी हो जाती हैं, जब वो control नहीं कर पाते हैं, बाथरूम पहुचने से पहले उनका urine leak कर जात है, तो मेन प्रॉबलम है कि involuntary passage of urine, तब से पहले हमको ये समझना अच्छी तरीके से पढ़ेगा कि this is not a part of normal growing process, आपकी उमर जादा है तो इसका मतलब यह नहीं कि आप urinary incontinence के शिकार होएंगे ही होएंगे, ऐसा बिलकुल भी नहीं है, इसको पता करना, इसका इलाज करान समय पे जरूरी है, नहीं तो ये थोड़ा सा आगे चलके kidneys पे भी effect कर सकता है, तो हमको सबसे पहले तो जैसे मैंने बताया कि rule out करना होता है किस प्रकार का incontinence है, और उस प्रकार से हम लोग इसका treatment करते हैं, तो सबसे पहले हम दवाओं पे नहीं जाते हैं, हम patient को advice करते हैं कि एक उपनी bladder diary बनाएं, note करें कि उसको किस type के fluid से दिक्कत हो रही है, कब fluid कितने बज़े उसका exact leakage हो रहा है, तो हमको एक अंदाजन amount पता जाता है कि उसका bladder की capacity कितनी है hold करने की, तो हम उसका fluid और पानी का intake control कराते हैं, कई लोग बहुत जादा पानी पीते हैं, जिसका भ रखने का, समय समय से fluid लेने का, एक साथ bulk में fluid लेने के लिए नहीं बोलते हैं, हम उनको ये बोलते हैं कि ऐसे पदार जैसे की चाहे, काफी, मिर्स मसाली वारे चीज़ें थोड़ी सी कम ली जाए, बिल्कुल बंद करने ही जरूद नहीं है, लेकिन हाग कम ली जाए, और हम लोग उनके bladder को train करने की कोशिश करते हैं, bladder training मतलब ये हुआ कि जब आपको अर्ज महसूस हो पिशाप करने की, जैसे कि अमुमना आप समझे, आपको एक घंटे में पिशाप लग जा रहा है, और आपको भागना पड़ा है, कोशिश करते हैं आपको, कि आप अपनी अर्ज को control करें, कहीं और काम में मन लगाएं, एक के उपर पैर रख के बैठ जाएं, किसी तरीके से अपनी pelvic floors को दमाएं, धीरे धीरे करके आपको हम कोशिश करते हैं कि आपका urine 10-10 minute करके आगे बरता जाए, पहले हम आपसे बोलेंगी 10 minute आप urine control करिए, एक हफता 10 दिन बाद हम ब बीच में urine ना जाना पड़े, कई सारे लोगों में इन ही measures के थूरू control हो जाता है, और अगर control नहीं हो रहा है, तो उसके और भी फिर तरीके होते हैं, control करने लिए एक bio feedback mechanisms होते हैं, कुछ electronic devices होती हैं, जैसे ही आपका urine start होगा leak करना, वो आपको sensor के जरिये आवास करेगा, ब इसको contract करते हैं, तो एक bio feedback mechanism बनता है, जिससे आपको bladder training में आपकी मदद बनती है, तीसरा हम लोग आपको ये regular bladder training exercises बताते हैं, अब keegles exercises बोलते हैं, इसको जो कि आपको दिन में तीन से चार बार दस-दस के set में करना होता है, वो कुछ typical type की exercises होती है, जब पेशिंट OPD में आता, तो हम उसको explain करते हैं properly, और उसको सही धंग से करना चाहिए, गलट धंग से करने से ये दिक्कत बढ़ भी सकती है, फिर अगर इन सब तरीकों से अगर patient को अराम नहीं मिल ला है, तो कुछ drugs होती हैं, जिसको antichol magic drugs बोलते हैं, उनको हम start करते हैं, male patient में हो सकता है, कु उसके according, उसको उपर नीचे करके कई सारे, अमोमन, 80-70-80% patients में अराम मिल सकता है, कुछ patients, especially जो stress incontinence के patients होते हैं, जिनको खासनी छीखने पर या एकदम से खड़े होने पर urine लीग करता है, उनमें देखा गया है, drugs का बहुत जादा रोल नहीं होता है, उनको तो हम first and foremost, उनक behavioral management करते हैं, पानी intake, किस समय पे लेना है, कैसे लेना है, वो समझाते हैं, कीगल्स exercises, pelvic floor strengthening exercises कराते हैं, उसके बावजूद भी अगर नहीं control हो रहा है, तो then there are some certain type of surgery, especially in females, को हम TVT, TOT, taping होती है, वो urethra करा हूँ, जो की, और या bulking agents, हम urethra के, पिशाप की जो नली होती है, उसके चारो तरफ डालते हैं, जो की, आपके pelvic floor muscles को support करता है, और आपका leakage रोकता है, कुछ patients, surgery के बाद, specially males में, जो prostate की surgery होती है, एक personal लोगों को, उसमें दिक्कत आती है, कि वो incontinence के शिकार हो जाते हैं, उनकी urine बराबर हमेशा तपकती रहती है, उन cases में, कुछ sphincters, artificial sph लगा जाते हैं, urethra के चारो तरफ, 12 specialized devices, थोड़ी सी महेंगे devices हैं, but yes, they are quite successful in the management of incontinence, तो इन patients में कुछ special devices आती हैं, वो हम इनको लगाते हैं. झाल